हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to my channel PREESHAAS WORLD। तो आज मैं आपके सामने फिर से आ गई हूँ एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू लेके। ये है जो आजकल के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रोडक्ट है और आजकल जैसे कि आप देख रहे हैं कि बहुत सारी मॉस्किटो से रिलेटेड डिजीज़ेस भी चल रही हैं सच एज डेंगू एक्सेट्रा, तो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो ये देखिए, ये हैं meemee के mosquito repellent patches। ये जो होते हैं ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल हैं, जिससे आपकी बेबी को कोई हार्म नहीं होगा। और अब मैं आपको बता देती हूँ कि ये मैंने जब ऑर्डर किए थे तो ये मुझे किस तरह से रिसीव हुए थे। ये आप देख सकते हैं, इस तरह की पैकेजिंग में आते हैं और इनको आप यूज़ करते हैं। ये आपको मैं दिखा देती हूँ, twenty four pouches, twenty four pouches का पैक है, जिसमें आप देख सकते हैं इस तरह के रिसीलेबल पाउचेज़ में ये आते हैं, जिसे आप यूज़ करके फिर से रिसील कर सकते हैं, जिससे इनकी जो अंदर की, जिससे ये मॉस्किटो को रिपल करते हैं वो एकदम भी ख़राब नहीं होती है। ये आप देख सकते हैं, ये मेरे पास इस तरह के ट्वेंटी फोर पैचेस हैं और ये आप आसानी से निकाल के अपनी बेबी के किसी भी क्लॉथ पे या उसके स्ट्रॉलर पे या उसके आप जिसमें उसको सुला रहे हैं उस पे लगा सकते हैं, जिससे कि आपके बेबी से मॉस्किटो बहुत ज़्यादा दूर रहेंगे और आपका बेबी आराम से साउंड स्लीप ले सकता है। तो ये मैंने ऑर्डर किए थे क्योंकि जहाँ पे हम लोग रहते हैं वहाँ पे आजकल बहुत ज़्यादा मॉस्किटो की प्रॉब्लम थी, इस वजह से मैंने इसको ट्राई किया, क्योंकि ऐसे पूरे टाइम आप बेबी की नहीं टेक केयर कर सकते हैं, जिससे कि आप उसको मॉस्किटो से बचा नहीं पाते हैं और बेबी को मॉस्किटो बहुत ज़्यादा बाइट कर लेते हैं। तो इसीलिए मैंने ये ऑर्डर किए थे। और ये आप ट्रैवलिंग पर्पस में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको कहीं बाहर जाना हो या ट्रेन में ट्रैवल करना हो तो भी ये बहुत ज़्यादा अच्छे मुझे लगे। और मेन इसका बेस्ट पार्ट ये है, मैं आपको बता देती हूँ कि ये सिक्सटीन आवर्स आपके बेबी को प्रोटेक्शन देते हैं, तो इसको बार-बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार उसके क्लॉथ पे लगा दीजिए और सिक्सटीन आवर तक आप टेंशन फ्री हो सकते हैं। और दूसरा मैंने इसको इसलिए भी ऑर्डर किया था क्योंकि ये जो पैचेस हैं ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल हैं और meemee कंपनी जैसे कि आप जानते हैं बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था और ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे भी लगे। तो अब मैं आपको इसकी कॉस्ट बता देती हूँ कि ये केवल मुझे वन नाइन्टी वन रुपीज़ के पड़े, ट्वेंटी फोर का पैचेस है, तो आपको इसमें ज़्यादा कॉस्टिंग भी नहीं आएगी। और इसको मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था डिस्काउंट पे, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो आप अपनी बेबी की सेफ्टी के लिए एक बार इसको ज़रूर ऑर्डर करके देख सकते हैं, क्योंकि precaution is better than cure. आपको पता है कि अगर हम प्रिकॉशन लेंगे, पहले से ही बेबी को मॉस्किटो काटने से बचाएँगे तो उसको डिजीज़ेस भी नहीं हो पाएंगी। तो इसीलिए मैंने उसको ये ऑर्डर करके मंगाए थे और ये मैं अपने बेबी के क्लोथ पे लगा देती हूँ और मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई।
और जब आप अपने बेबी का क्लॉथ वॉश करें तो आप इसको आराम से हटा सकते हैं। ये जस्ट लाइक ए स्टिकर है जो कि बेबी के मॉस्किटो अगर आपके बेबी के पास आता है तो उसे रेपल करते हैं और ये एक ग्रेट मॉस्किटो रेपेलेंट हैं। और मैं आपको इनकी क्वालिटीज़ बता देती हूँ। ये बेबी के लिए सेफ़ हैं क्योंकि ये लेमन ग्रास से बने हुए हैं, तो इसकी स्मेल से भी बेबी को इरिटेशन नहीं होता है। और ये आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि आपको मैंने पहले बताया। और इनका एडेसिव भी बहुत ज़्यादा अच्छा है जो कि आपके बेबी के क्लोथ्स पे जब लगाते हैं आप तो आपके बेबी के क्लोथ्स को ख़राब नहीं करता है। और आप किसी को किसी भी सीज़न में यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली मानसून और अभी का जो टाइम चल रहा है जब बहुत ज़्यादा मॉस्किटोज़ आपके बेबी को बाइट करते हैं, इसीलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए friends bye, take care, thank you.